Nitish Kumar बेहद मुश्किल में दिखाई दे रही हैं। चारों तरफ से उनकी घेराबंदी हो रही है। जिसे सहयोगी मानते हैं वो ही सबसे बड़ा दुश्मन निकलता है। और आज हालत ये हो गई है कि Nitish Kumar जहां देख रहे हैं वहीं उन्हें दुश्मन दिख रहे हैं। सहयोगी से भी उम्मीद नहीं दिखाई दे रही है, क्योंकि सहयोगी की नजर उनकी कुर्सी पर टिकी हुई है। एक तरफ BJP हिंदुत्व के रथ पर सवार JDU के समीकरण बिगाड़ रही है, तो दूसरी तरफ प्रशांत किशोर और आरसीपी सिंह जैसे नीतीश के करीबी रहे लोग नीतीश के वोट बैंक पर खुलकर निशाना साध रहे हैं। प्रशांत किशोर को लेकर तो नीतीश एक साल से रणनीति बना रहे थे, लेकिन अब नीतीश की सबसे बड़ी चिंता आरसीपी सिंह बन गए हैं। वो आरसीपी सिंह जो कभी नीतीश की आंख कान कहे जाते थे, अब उन्होंने नई पार्टी बनाने का ऐलान कर दिया है। दावा तो यहां तक किया जा रहा है कि आरसीपी सिंह की नई पार्टी के पीछे BJP का हाथ है। तो कैसे BJP आरसीपी सिंह के सहारे फिर से Nitish Kumar के साथ करने वाली है खेल, इसी को लेकर हम अपनी स्पेशल रिपोर्ट में करेंगे बात। नमस्कार, मैं आंचल। Ramchandra Prasad Singh यानी आरसीपी सिंह यूपी कैडर के आईएएस रह चुके हैं। राजनीति में आने से पहले उनकी गिनती नीतीश के पसंदीदा अधिकारियों में होती थी और इसका कारण भी था आरसीपी का कुर्मी जाति का होना। नीतीश भी कुर्मी जाति के ही हैं। दूसरा, आरसीपी का जन्म बिहार के नालंदा जिले में हुआ था, यानी एक जाति और एक राज्य। नीतीश को और क्या चाहिए था, अधिकारी अपनी पसंद का मिल गया था, इसलिए Nitish Kumar जहां भी गए आरसीपी सिंह को अपने साथ ले गए। आरसीपी सिंह उन्नीस सौ अट्ठानवे से ही Nitish Kumar के साथ थे। उन्नीस सौ अट्ठानवे में Nitish Kumar केंद्र में रेल मंत्री बने थे। उन्होंने आरसीपी सिंह को अपना विशेष सचिव बनाया था। Nitish Kumar जब सीएम बने तो आरसीपी सिंह को उन्होंने प्रधान सचिव बनाया। लंबे वक्त तक आरसीपी सिंह नीतीश के प्रधान सचिव रहे। बाद में नीतीश के कहने पर साल 2010 में आईएएस से वीआरएस ले लिया और नीतीश ने भी तुरंत उन्हें राज्यसभा का टिकट दे दिया। साल 2016 में नीतीश ने उन्हें फिर से राज्यसभा के लिए मनोनीत किया। सिंह पर नीतीश का इतना भरोसा था कि दिसंबर 2020 में जब बिहार के सीएम ने JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष के पद से इस्तीफा दिया तो उन्होंने पार्टी की कमान सिंह को सौंप दी और यहीं से नीतीश और आरसीपी सिंह के रिश्ते बिगड़ना शुरू हो गए। दरअसल साल 2019 में जब केंद्र में BJP की सरकार बनी तो एनडीए में JDU तीसरी सबसे बड़ी पार्टी थी, जैसा कि इस बार भी है। 2019 में BJP शिवसेना के बाद JDU को सबसे ज्यादा 16 सीटें मिली थी। मोदी सरकार में JDU को एक मंत्री पद दिया जा रहा था, लेकिन नीतीश दो से कम मंत्री पद के लिए तैयार नहीं थे। नीतीश चाहते थे कि आरसीपी सिंह के साथ लल्लन सिंह को भी केंद्र में मंत्री बनाया जाए, लेकिन BJP इसके लिए तैयार नहीं थी। इसलिए नीतीश ने भी कह दिया कि हम मोदी सरकार को बाहर से समर्थन देंगे, लेकिन जैसे ही JDU की कमान आरसीपी सिंह के हाथ आई, उन्होंने BJP से डील कर ली और खुद मोदी सरकार में शामिल हो गए, जिसके बाद आरसीपी और नीतीश के संबंध बिगड़ना शुरू हो गए। आरसीपी सिंह जब केंद्र में मंत्री बने तो उनका राज्यसभा का कार्यकाल छह महीने ही बचा था। ऐसे में नीतीश ने उन्हें दोबारा राज्यसभा में नहीं भेजा।
बाद में ये खबर भी सामने आई कि नीतीश ने आरसीपी सिंह के अंदर दूसरा एकनाथ शिंदे तलाश लिया था। आरसीपी सिंह के सहारे BJP Nitish Kumar की पार्टी में बड़ी फूट कराने की तैयारी में थी। दावा तो यहाँ तक किया जा रहा था कि आरसीपी सिंह ने JDU के 44 विधायकों में से 35 विधायकों को अपने पाले में कर लिया था, लेकिन आरसीपी की योजना समय से पहले लीक हो गई। इस बीच एकनाथ शिंदे की उद्धव ठाकरे से बगावत की खबर भी सामने आ गई। Nitish Kumar तुरंत ही संभल गए। सबसे पहले उन्होंने अपने विधायकों को एकजुट करना शुरू किया। आरसीपी सिंह को पूरी तरह से किनारे कर दिया। हालात ऐसे हो गए कि आरसीपी को मंत्री पद से इस्तीफा देना पड़ा और बाद में उन्हें JDU से भी निकाल दिया गया। वैसे आरसीपी दावा करते हैं कि उन्हें JDU से निकाला नहीं गया, बल्कि उन्होंने खुद JDU से इस्तीफा दे दिया था। कुछ भी हो, लेकिन कुछ ही दिनों बाद Nitish Kumar ने भी एनडीए छोड़ दिया। आरसीपी सिंह ने JDU छोड़ी और उसके कुछ दिनों बाद ही वो BJP में शामिल हो गए। लेकिन BJP में आरसीपी सिंह को उनके कद के हिसाब से ना तो काम मिला और ना ही पद। लोकसभा चुनाव में वो नालंदा सीट से चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे थे, लेकिन इसी साल 26 जनवरी को अचानक ही Nitish Kumar ने पलटी मार ली। वो एनडीए में शामिल हो गए। लोकसभा चुनाव एक बार फिर JDU ने BJP के साथ लड़ा। नालंदा सीट BJP ने JDU को सौंप दी, जिस कारण से आरसीपी चुनाव नहीं लड़ पाए। चुनाव में वो पूरी तरह से खामोश रहे, लेकिन अब उन्हें समझ में आ चुका था कि BJP में उनके लिए जगह नहीं बची है। अब उन्होंने ऐलान कर दिया कि वो BJP छोड़ रहे हैं। BJP का सदस्यता अभियान चल रहा है और आरसीपी ने अपनी सदस्यता को रिन्यू नहीं कराया है। पटना में आरसीपी सिंह के समर्थकों ने पोस्टर लगाए हैं। इसमें टाइगर रिटर्न और टाइगर जिंदा लिखा गया है। आरसीपी ने BJP छोड़ने का ऐलान करते हुए कहा कि मैंने अपनी BJP सदस्यता को रिन्यू नहीं कराया है और सभी को मेरे इरादों को समझना चाहिए। मैं बहुत जल्द अपनी खुद की राजनीतिक पार्टी बनाऊंगा। मैंने BJP के आला कमान से कहा था कि मेरे पास राजनीतिक संगठन चलाने का लंबा एक्सपीरियंस है, इसलिए उन्हें इसका इस्तेमाल पार्टी के फायदे के लिए करना चाहिए। लेकिन BJP की कार्यशैली अलग है और मैं इसकी तारीफ करता हूं। अब आरसीपी सिंह ने अपना नया राजनीतिक दल बनाने का ऐलान कर दिया है। निशाने पर एक बार फिर से Nitish Kumar हैं, क्योंकि आरसीपी के निशाने पर Nitish Kumar का कुर्मी वोट है। आरसीपी को संगठन में काम करने का अनुभव है और अब वो नए मिशन पर जुट गए हैं। आरसीपी ने कहा है कि नेता और जनता जिन्हें मुझ पर विश्वास था, अब उनके हितों को साधने के लिए पार्टी जरूरी है। पार्टी बनाएंगे, फिर राज्य की जनता के बीच अपनी पार्टी के बैनर के साथ जाएंगे। वैसे कहा यह भी जा रहा है कि आरसीपी की पार्टी के पीछे BJP का दिमाग है। BJP ने जिस तरह से चिराग पासवान को कमजोर किया, उनकी पार्टी में टूट करा दी, महाराष्ट्र में उद्धव ठाकरे के साथ खेल किया, उसी तरह का खेल Nitish Kumar के साथ भी करने की तैयारी हो रही है। आरसीपी के सहारे नीतीश को कमजोर किया जाएगा, जिससे विधानसभा चुनाव में सीट बंटवारे के समय Nitish Kumar के दावे को कमजोर किया जा सके।
भले ही आरसीपी सिंह कहे कि उन्हें BJP का समर्थन नहीं मिल रहा है, BJP नेताओं से अच्छे संबंध पहले भी थे और आज भी हैं, लेकिन राजनीति में BJP हमारी विरोधी है। वो ये भी कह रहे हैं कि मेरी पार्टी सभी 243 सीटों पर चुनाव लड़ेगी, BJP के खिलाफ भी उम्मीदवार होंगे। 138 सीटों के उम्मीदवार लगभग फाइनल भी हो गए हैं, लेकिन पहले पंचायत स्तर तक संगठन खड़ा करने की उनको जिम्मेदारी दी गई है। चुनाव से पहले वो राज्य के 243 विधानसभा सीटों पर उम्मीदवार तय कर देंगे। आरसीपी सिंह के दावे एक तरह से 2020 में चिराग पासवान के दावों से मिलते जुलते ही दिखाई दे रही हैं। शुरुआत में चिराग संकेत दे रहे थे कि वो अलग चुनाव लड़ेंगे, सभी सीटों पर उम्मीदवार उतारने की तैयारी की थी, लेकिन बाद में BJP को उन्होंने वॉकओवर दे दिया था। BJP के खिलाफ उम्मीदवार नहीं उतारे, लेकिन जहां-जहां JDU के उम्मीदवार थे उनके साथ एलजेपी के उम्मीदवार उतार दिए थे, जिसका नुकसान JDU को हुआ था। और इस बार वो काम आरसीपी के सहारे BJP करने की तैयारी में है। BJP की रणनीति विधानसभा चुनाव से पहले ही साफ हो गई है। Nitish Kumar को कमजोर करो और इसके लिए किसी की भी मदद ली जा सकती है, सहयोगी की भी और विरोधी की भी। 2020 में BJP कुछ हद तक कामयाब रही थी, Nitish Kumar कमजोर हो गए थे, लेकिन एलजेपी को सिर्फ एक सीट मिल पाई थी। एनडीए के दूसरे सहयोगी दल भी अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाए थे। ऐसे में BJP को मजबूरी में Nitish Kumar का नेतृत्व स्वीकार करना पड़ गया था। लेकिन सरकार बनते ही Nitish Kumar को एहसास हो गया था कि BJP के साथ ज्यादा दूर तक नहीं चल पाएंगे। BJP हाईकमान ही सीधे बिहार सरकार के कामकाज में हस्तक्षेप करने लग गया था। विधानसभा चुनाव में JDU की कमजोरी का असर आज भी Nitish Kumar के फैसलों पर दिखाई देता है। वो दबाव में दिखाई देते हैं, पार्टी को एकजुट रखने में भी मुश्किल दिखाई देती है और BJP Nitish Kumar को अपने दबाव से बाहर नहीं जाने देना चाहती। फिलहाल के लिए हमारी स्पेशल रिपोर्ट में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, साथ ही हमारे चैनल को SCBRIBE करें। नमस्कार।